ओम शान्ते अब चार प्राक्टिसेज में आपके सामने रख रहा हूँ कर्म योग की उन प्राक्टिसेज को हम लोग यहां करेंगे भी कर्म योग बहुत बड़ा सब्जेक्ट है कर्म योग को आप इस रूप में समझें जैसे ब्रह्मा बाबा हर लौकिक चीज को अलौकिक में परिवर्थित कर देते थे, हमें भी हर लौकिक चीज को अलौकिक में परिवर्थित करने की कला आनी चाहिए बाबा एरोप्लेन देखा करते थे कहते थे बच्चे देखो एरोप्लेन जैसे उड़ता है तुम्हारी स्थिती भी एरोप्लेन की तरह उड़ती कलाकी हो नीचे ही बाबा कभी मोटर गाड़ी देखते थे कहते थे देखो जैसे ये मोटर गाड़ी है तुम्हारा शरीर भी मोटर गाड़ी है, तुम्हा आत्मा ड्राइवर हो बाबा पेंड देखा करते थे, कहते थे देखो जैसे ये पेंड है वैसे तुम भी कल्प व्रिक्ष के नीचे बैठे हुए हो सुबह से लेके रात तक अलग-अलग कर्मों को हम अलग की रूप देना सीख जाएं जब नहाते हैं तो भी वाश्रूम में बाबा के साथ-साथ नहाएं एक लोटी जैसे मैं बाबा पे चड़ा रहा हूँ बाबा एक लोटी मुझ पे चड़ा रहे हैं मैं और बाबा दोनों ही साथ-साथ स्नान कर रहे हैं भोजन कर रहे हैं तो भी मैं बाबा को एक गिट्टी खिलाता हूँ, बाबा मुझे एक गिट्टी खिला रहे हैं, मैं अपने पिता को खिलाता हूँ, पिता जी मुझे पुत्र को खिला रहे हैं, मैं अपने साजन को खिला रहा हूँ, साजन मुझे सजनी को खिला रहे हैं, क् कपड़े धो रही हूं, उपर से बाबा मुझे धो रहे हैं. हो सकता है ऐसा? हो सकता है? मैं यहाँ कपड़े धो रही हूं, बरतन धो रही हूं और बाबा की किरने उपर से आ रही हैं, मुझे आत्मा को धो रही हैं. हम लोग जब मदुबन में अभ्यास कर रहे थे, तो कई भ थाली दे दे, मैं तेरी भी थाली दो देता तो कितने भी कपड़े जमा हो जाएं आपके पास दोने के लिए, बरतन दोने के लिए आप enjoy करेंगे यदि हम कर्म योगी बन जाते हैं, हम अपने कर्म को enjoy करने लगते हैं कर्म हमें irritate नहीं करते परिशान नहीं करते, हम ऐसा नहीं सोचते कि कब जल्दी खतम हो और मैं योग करने के लिए जाओ नहीं, अपने उस कर्म को ही योग बना लें तो हमारा योग gradually बढ़ता जाएगा